पुछेंगे आम लोगों से पूछेंगे के बापु के भक्त दिखले आम लोग की प्रति किया क्या है इसा लगता है भक्तो लोग तो बोली रहे लेकिन आज आम लोग बोल रहे के आसाराम जी बापु निर्दो से आज सूरत सहर के अमरोली विस्तार के अंदर संत आसराम जी बापु के काफी भारी संखिया में यहां इकठा हो रहे है बापु जी का आत्मा पंचावन में आत्मा साथ साथ का डिन निमित है यह सब इकठे हो रहे है यहां अजारों लोग है और प्रपू निर्दोश है पिर कैसा डर? अरे इसमें कौन सी डर की बात है, कौन सा हमने जोरी कि हमारे बापू तो साथ साथ भगवान है बापू जी कि हम सिश्य में सिखे हो के भी बापू जी पे पूर्ण विश्वास है हमें आज भी गर्व है और आके भी गर्व रहेगा हम बापू के शिश्य है इसने हमें गर्व होता है अब इमान के साथ करते हैं कि हम बापू के शिश्य है और हमेशा बापू के शिश्य रहेंगे कर्वाएं बंडर पूरा करवएं कि वारु पहर आपके रहेंगे हमको किसी सविद्रट का अनिता सब्सक्रात। संतों का सोबा होता है सहना और सहन कर रहे बापू आरोफ सच भी सच नहीं है जो लड़की बोल वे ही कि मेरे साथ बलाट कार हुआ है रेप हुआ है उसके लिए कोई पूरा वाटर लाइक कोई प्रूफ ही नहीं है और वो लोग साबिक भी नहीं कर पाए समय अपना काम कर रहा है आज ही तो कल बापू हमारे सब के बीच में होंगे ही और वीडियोस के है यह आप जल से जल रिहा करो उनको और कुछ नहीं संत सताय तीनो जाये तेज बल और ववंस एड़ो एड़ो कई कर पाउरो पांस यह जलवा जो देख देख के भी मिट नहीं सकता वो जलवा है बापू का तो यह जो आरोप लगाए वो सरासल कलत है ऐसे ठोड़ी किसी के कहने पर यह आरोप सही हो जाएगा प्रशाशन अगर समझ ले तो अच्छा है अभी भी प्रशाशन को नहीं तो खुद्रत भी थपड माने को तयारी है और थपड लेने को सहन करने को तयार हो जाए और पापू को आज इवन कारावास की सजा हो गई पापू जोद्पूर जेल के अंतर बंदे लेकिन आपने देखा काफी भारी संखिया में भक्तों की भीडाई हुए है आज सूरत सहर के परवट पातिया विस्तार के अंदर संत आसा रामजी बापू के भक्तों दुआरा एक भविया हरी नाम संकिर्तनी आत्रा का आयोजन हुआ है जाए हाओ आपुका 56 आत्मस्यक्षात कर दिन है जिसमें आम परवत पातिया विस्तार के अंदर सूरत के अंदर अरीनाम संकृतन यात्रा हमने निकाली हैं जिसमें हजारों की संख्या में भक्त जुड़े हैं आज देखना पड़ेगा कि सोमवार का दिन है धंदा चाल हुए तभी भी लोग इतने जूड़ रहे तो इससे सपश्ट साबित हो जाता है कि अमारे गुरुजी असराम जी बापु निर्दोस है आप ने बताया जारों की संख्या में लोग है लोगों के बुला जात पैसे देखे को अपने आप लोग नहें बाप़ुजी के प्रति इतनी भगवत मानते अंगरे भगवान मानते सब लोग तो सुनते ही अपने आप दोड़े चले आत्म प्रतर में राजस्तान का रहने वाला हो चीरोइड इस्तिका हो मेरा नाम चौपाराम रबारी है अरे आज हमारे परम पुच्चे संत्री आसा नाम जी बापू का आत्म साक्षातकार दिने बापू जी को 21 साल के उमर में ही बागवान का बोध हुआ था उसके निमीद आज सूरत में परमतु पूरे भारत भर में आज हज़ारों लोग हर जगए पर यह भगवान नाम की किर्तन जातरा निकाल रहे हैं जगह जगह पर बंडारा हो रहे में दौपर केह पहले महांड़ी में किया तौ गरीब लाका था बंडारा हुआ वहां पर भी पांचों लोग आये थे आज बापू का शप्पनमा साख्षात कर दीन है पूरे देश में पूरे दूम दम से मनाया जा रहा है और बापू का जेल जाने के बाद लोकों की सद्धा डगी नहीं है यह सब के लिए भगवार है वक्तों के लिए आज हम भी इतना अनंद मना रहे इतना बापू जी के चल कि अधिन नहीं होता एक उद्योग्त पति हो लोग देखेंगे क्या बोलेंगे कि नीचे सड़कों पे चल रहा है लोग क्या भोलेंगे नापको नीडोस है और नीडोस रहे गई मेरा नाम दॉक्तर घुमी है और में गायनेक उस्पिजल में वर्थ करती हूँ अभी मेरी श्रता बापु पे इतनी है कि अगर लोग कुछ भी सोचते है तो मुझे उससे कोई फरक नहीं पड़ता है मेरी श्रता आज भी उतनी है बापु पे गरव करते हो बापू पे आरफ लगए उसके बारे में क्या कोँगे वाहते हूँ पर लगए मित्या है गलत है उस में एक भी परसंग सचा इनए है आज भी बापू को क्या निर्थोष पांदे ओद पाλλते होती तास्ति है श्रकार से यही मांगोगी कि बापू को जल से जल्द न्याई मिलिया चाहिए मेरा नाम नेलु यादव है पांडेस्रा से आई हो आज किसलिए या शड़कों पे निकलिया हो बापु जी का आत्म साक्षर दिवा से इसके लिए हम सड़कों पे किरतन फेरी लेकिन आपु पे तो आरोफ लगे हैं लोग क्या बोलेंगे क् पर वह आरोफ गलत है बलब आज भी क्या बापु जो निर्दोस मानते हो बापु जी पहले भी निर्दोस थे और अभी विया और रहेंगे भी क्या मांग करोगे सरकार से बापु जी को जल्दी रिया करें मेरा नाम उसाहे मी वराचर से आई हूँ आज संकीतन यात्रा है और हम सब शार्दक भाई पहें लिगरा अधे को बताते हैं वापु जी निर्दोस है मैं शक्ती हूँ, मैं पान्देट्रा से आये हूँ, आज हम लोग यहां पे बापु का आत्म साचाथ करदीवस हैं, उसके लिए यहां पे हम सब सादक भाई बहन संकेतर नियादरा निकालें वापु को निर्दोस मांना नहीं चौड़तके हैं, इसा कभी-कभी सूरे पर गरहन लगता है तो क्या सूरे को सूरे मना नहीं छोड़ते हैं, वैसे हम अपने बापु को कभी बापु वाना नहीं छोड़तागें कि आपने देखा आज सूरत सहर के पडवत पाटिया विस्तार के अंदर संत आसाराम जी बापु के भक्तों ने एक भविया हरिनाम संखिर्ट नियात्रा निकाली आज आसाराम जी बापु लेकिन भक्तों की स्रद्दा संखिया में कोई कमी निया आई आज नहीं रहीवार है अज सोमवार है छुट्टी नहीं है लोग अपने काम दंदा छोड़ के आज बापु के समर्थन में बापु कोई निकले इस अड़कों पर उसमें उद्योकपती है डॉक्टर है बहुत बा बापु को भगवान मानते और लगातार सरकार से भक लोगे की मांग करते के जल से जला सराम जी बापु को रिया किया जाए के मेरा में नंजनी के साथ निलेश ठकर सुरत सहर से रफ्तान कर्ष भतान झाल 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 मेरा ना मंजना पतिल है और मैं सूरत की रहवासी हूँ आज यहां किसलिए आना हुआ आज मैं बापू का आत्मस अकसत का दीन है तो इसलिए मैं दर्सन करने आई हूँ बापू पे इतने घंबीर आरोप लगे है उसके बावजुद परिवार से लोग भेदते हैं किया हाँ मैं तो मेरा जनम हुआ जनम हुआ तब से यहां पर आयो मैं पर यह जो आरोप लगा है वो सरासर गलत है ऐसे थोड़ी किसी के कहने पर यह आरोप सही हो जाएगा उसके लिए प्रूफ क्या है जो लड़की बोल रही कि मेरे साथ बलातकार हुआ है रेप हुआ है उसके लिए कोई पूरा वात लाइक कोई प्रूफ ही नहीं है और वो लोग साबित भी नहीं कर पाए जैल मेरे रख रहे है तो यह सरासर अन्या है यह गलत बात है आपने बताया बजपन से यहां आ रहे हो तो आस्रम में ऐसी कोई गलत गतिविदिया नहीं होती है आपने बताया तो क्या गतिविदिया होती है आस्रम के अंदर यहां पर सब सास्त्रों प्विदी के अनसार सब लाइक कुजा होती है, यगना होता है, हवन होता है, सब प्राथना होती है, और यहां पर देवी कारिये होता है, यहां पर ऐसे कोई गलत काम नहीं होते है सरकार से क्या मांग करोगे महिला होने के नाति? महिला होने के नादी में यही कहूंगी कि हाँ यह जो आरप है वो गलत है मेरा बापू जल्दी आने चाहिए बात मेरा नाम अनुरदा वकारिया है और मैं यहाँ पर आश्रम में 1985 से आ रही हूँ और मैं कॉलेज में लेक्चर रहे हूँ पापू पर इतने घंबीर आरोप लगे उसके बावजुत आते हो तो आरोप लगे रहा है ज़σι संतों का संदों आ रहे हैं justify नहीं मतलब को अज भी निद्रोष मानते हो इतने घंबीर आरोप लगन ने के बाद भी बाद को आज ही वनकाराबास की सजा होने के बाद भी निदोष है, रहेंगे, और थे, ऐसे हैं यह आप देखो, समाज की मान्यता और ब्रह्मज्यानी शंज की लीला, समाज नहीं समझ पाएगा, जब प्रश्न आये थे तब भी नहीं समझ पाएगा, और आगे भी बहुत से संतों को अन्याई हुआ है, वो सहते रहे हैं, और अब का हाथ इसमें है संत सताय तीनों जाए तेज बल और वंस एड़ो एड़ो कई कवरों के रोपंस एक महिला हो देश के प्रशाशन सरकार से क्या मांग करोगे प्रशाशन अगर समझ ले तो अच्छा है अभी भी प्रशाशन को नहीं तो खुद्रत भी थपड माने को तयार ही है वो और थपड लेने को सहन करने को तयार हो जाए और क्या आज परम पुझ्य संसे आसरम जी बापू का पच्छन वा आत्वसाखसाट का दिन जो यहां सुर तो बापू का आत्वसाखसाट का दिन खुब दाम दूम से मनाया जा रहा है अब बत्रत भाई एक क्या जलवा है बापू का हमने देखा गुरु पुनम जन्माश्ट मीर इसी पाचम दो दिन पहले इस राद गया इतनी भीड और आज भी इतनी भीड मतलब पंडाल पर गय होए उनकी रदाई की आत्म जोथ, पुझ्यक गुरुदेव उनके गुरु के द्वारा जो रदाई में प्रक्ति वह जोट ऐसी प्रक्ति कि आज हजारों नहीं लाखों नहीं करोडों दिलों को प्रक्ता रही है ऐसी जोथ जो कभी बुझे नी ऐसी आत्म साखषाट का र आज सरीर हमारे बिच में नहीं रेते हुए भी, आज कितने बे आरोब लगने के बाद भी, आज वो जो दिल में आत्म जोद जगी है, वो हजारों दिलों को जलाई है, वो जोद कभी नहीं बुझने वाली है, चाहे ये स्पूरुत्वी नहीं, भू मंडल नहीं, साथो साथ के अंदर भी, ये जो भी मानाओ, डानाओ, जो भी लोग है, ये जोद को देखते रहेंगे, कि ये पूरे भू मंडल में व्याप्त ये जोद कभी बुझने वाली नहीं, बुझाने वाले कितने में आके ठक जाएंगे, यो जोद जलती रहेगी, वही तो ये जलवा है आज जो हम देख रहे है, हजारो लाखो लोग, आज अपना दिल पावन करके, पुझे गुर्देव को आसिवाद प्राप्त करके, अपना जन्मों जन्मक का ठकान मिटा कर, वो वास्तव में एक आनंद और प्रमोत के, अज यहां सूरत आस्रम में उत्सव मनाने के बाद, यहां सूरत के अमरोली विस्तार में एक बड़ी भव्या किर्तनियातरा निकलेगी, और उसमें भी अजारो लोग जुडेंगे, और वहां पर भी लोग रोड के उपर खूब आनन लेंगे, वही आत्मग्यान की जोद, पुझे बापु की जो जलाई है, वो लोग, वो जोद अपना काम कर रहा है, आज ही तो कल बापु हमारे सब के बीच में होंगे ही, निस्कलेंग ग्रूप से ही आएंगे, और फिर से अपनी ज्यान की जोड पूरे भारत नहीं विस्त्व के कोने कोने में फिलाएंगे, आपने देखा आज संत आसराम जी बापु आसरम सूरत के अंदर बापु का पच्पनमा अत्मसकसत कार दिन मनाया जा रहा है, और बद्रेस भाई ने वही बताया के फिर से बापु भक्तों के भी चाहेंगे, और फिर से वही सत्संग और ज्यान की गंगा बहाएंगे, और आपने देखा बापु पे इतने घंबीर आरोप लगे, ब भक्त आज भी आसाराम जी बापु को भगवान मानते हैं, और लगातार सरकार से प्रसासन से भक्त लोग एक ही मांग कर रहे हैं, कि जल से जल आसाराम जी बापु को रिया किया जाए, कि मेरा में नंजनी के साथ निले श्ठक कर संस्री आसाराम जी बापु आसरम जांगिर पुरा सूरत से रप्तानियोग पुरा से रप्तानियोग पुरा से रप्तानियोग पुरा से रप्तानियोग झाल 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 मेरा नाम नंद किस्वर गिच्छित है मैं यूपी उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ चित्र कूर्छेट का आज हमने देखा बापू निर्दो से नाम की टोपी और बापू के भक्स रोड पे निकले बापू का फोटो लेके डर नहीं लगता है अरे इसमें कॉंसी डर बात है का हम चोरी थोड़ो किये हैं हम तो गुरुदीच्छाव अपने ब्रह्मग्यानी संत से दिच्छा लिए अरे इसमें कॉंसी डर की बात है कॉंसा हमने चोरी के हमारे बापू तो साथ साथ भगवान है हम अपने बापू के लिए मर मिटने के लिए भी तयार है मतलब कोई संकोच नहीं होता घरगो से बोलते हो हम इमान के सथ क्यते हैं अर हमेशा बापू के सिच्छर रहेंगे इस्वरी बापू की टोपी पें के निकले हो बापू का फोटो लेके निकले हो डर नहीं लगता के लोग क्या बोलेगे काई का डर हमारे बापू निर्दोश है फिर कैसा डर बापू को तो आज इवन कारावास किसे जाओ गए उसके विशे में क्या को हमारे बापू इतने साल से हम जा रहे हैं हमारे बापू निर्दोश है हमें पता है और हमें बिल्कुल भी डर नहीं लगता मेरा नाम दामोदर प्रशाद गुपता मैं एबी जी सिप्याड में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट था और अभी मैं 25 साल से बापु जी का शिश्य हूँ अज आप रोडों पे निकले हो बापु का नाम लेके बापु के फोटो के निचे डर नहीं लगता कि बापु को कारवास की सजा हो गई आज इवन अरे डर काये का बापु जी निर्दोस हैं निर्दोस साबित होंगे पहले से निर्दोस हैं बापु जी कि हम सिश्य में सीय हो वो अपना कोई निस्टित कारिक्रम है उसको फूरा करने के लिए गये हुए है जैसे बापु जी ने बविश्वानी की थी कि मैं सबको पहले बाहर करूंगा सिलफी को बाहर किया है सरत को बाहर करेंगे और फिर बापु जी आने ही वाले हैं अभी हम थोड़ी समय पहले बापु जी से मिलके आये थे बापु जी बिलकुल निर्दोत हैं बिलकुल चांत हैं कोई बापु जी को कोई करूर नहीं है किसी पर सिकायत नहीं है बापु जी पूरे ब्रह्म है, और बहार आके ही रहेंगे। आपने बताया कि बापु से हम मिल के आये, तो बापु ने क्या बोला रहा है। बापु ही नहें बहला कि तुम अपना संकल पूरा रखो, मैं मेरा निस्षित करिक्रम आथ करके जल्द बाहरां रहू हूँगा। आज सुरत सहर के अम्रोली विस्तार के अंदर बापू के भक्त निकड़े सरकों पे हम आम लोगों से जानेंगे आम लोगों से पूछेंगे के बापू के भक्त निकले तो आम लोग की प्रति किया क्या है अब भया आप बापू के यहां बापू के साथ जुड़े हुए क्या यह जो बापू के भक्त इतने सारे रोड़ पे निकले है तो यह देखके क्या लगता है आपको कि असाराम जी बापू 82 साल के एक इंदू संथ ऐसा काम कर सकते है क्या शूरत में रहता हो इतने सालों से यह रह रहे हैं unconasा झाल। वापुद निर्दोस है वपक्त तो लोग तो बोली रहें गिना आज आम्लोग बोल रहें कि आसाराम जी बापु निर्दोस है और आप देख रहे हो काफी वारी संक्षिया व महिला है राथ में बापू का फोटो ले के निकले और उनका यहीग ना है कि भले आसाराम जी बापु को आज इवनकारावास की सजा हो गई बापु भले जोदपूर जेल के अंदर बंदो लेकिन आज भी हम आसाराम जी बापु को निर्दोस मान रहे और काम भी बारी संखिया में भक्तों की बीड है यहाँ पे अज बापु जी निर्दोस एसाराम जी बापु परिवार अमरोली के अध्यक्स मनर भाई आज ये किस निमीत ये लोग ही कठा हो रहे हैं यहाँ बापु जी का आत्मा पंचावन मा आत्मा सथ-सथ का निमीत है अज सब लिकते हो रहे हैं यहाँ अजारों लोग है और बापु पे इतने गंबीर आरोप लगे उसके बावजुत यह लोग यहाँ रोडो पसड़कों पे निकले हैं बापु जी निडो से सब आरोप बिलकुल निर्ठक है यह अजारों लोग अधर देखे है इधर है यह प्रट्यस प्रमान है कि बापु जी हमारे निडो से इसके अलाबА क्या क्या कारेकरम रहता हैं हमो लीड़ी संहीति द्वारा हम हनवaneं जी का मंदिर बनाया है ग्यारा साल वहां जाते हैं यह एक पर मंडिन नहीं है आप लोग आते हो बोलते हैं यहुद्य के लिए ईसको मंडिर बनाया है उसीति इसलिए हं म मैं हनब दाने का मंडिरं मन्दिन देच्द प्लब करते हो हम भी का मजछ यदेद्य श्राव shifts और बापू पे जो आर्प लगा हुआ हुआ है तीस साल से जाता हूं और मैं कभी ऐसा देखा भी नहीं है एक बिजया की गरबर है आपने देखा आज सूरत सहर के अम्रोली विस्तार के अंदर काफी बारी संखिया में आसा राम जी बापू के भक्त इकठा हो रहे है इस समीती के द्वारा एक मंदिर का निर्मान किया उनका ईही कहना है और बापु के भक्तों का तो कहना ही था लेकिए बाया ङी depends should रहे सबते एंदर इसाई को कन्वर्ट करके उनको इसाई बनाती बाफू के और बाफू के भक्तों ने वहां जागे जो गरांड लेवल पर जो काम किया और फिर से हमें अंदु धरम में वापस लाए इसी वज़े से आसाराम जी बापू को आजी उनकारावास की सजा हुई इसी वज़े से आसाराम जी बापू का फसाया गया और लगातार भकलोग सरकार से एक ही मांग कर रहे के जल से जल आसाराम जी बापू को रिया किया जाए के मेरा में नंजनी के साथ निलेश ठक कर अम्रोली सूरत से रप्तानी हुई